तो सबसे पहले मैं आप सभी लोगों से माफ़ी माँगता हूँ जो लोग सी जी एल नाइनटीन के हो और आप सोच रहे होंगे कि आप सी जी एल नाइनटीन को भूल ही गया मैं, और बहुत सारी चीज़ें आप लोग के दिमाग में चल रही थी जब से सी जी एल अट्ठारह का रिज़ल्ट आया है, और बिल्कुल मैं समझ सकता हूँ। तो पहली चीज़ कि मैं आप लोगों को किसी को भी सी जी एल नाइनटीन को भूला नहीं था। सभी के मैसेज जो टेलीग्राम पे आए हुए थे, यूट्यूब कमेंट में थे, मैं डेली पढ़ता था, लेकिन इतना ज़्यादा व्यस्तता हो गई थी रिज़ल्ट आने के बाद सी जी एल नाइनटीन एटीन का कि मैं वाकई कुछ कह नहीं सकता आपसे, है ना। और मेरी क्लासेस भी बंद हो रखी थी, तो मैं इसके लिए माफ़ी माँगता हूँ आप सभी से। और ऐसा नहीं कि नौकरी लग गई मेरी तो आ, मैं आप सभी लोगों का बिल्कुल दिमाग से निकाल दिया, ऐसा बिल्कुल नहीं है। सी जी एल नाइनटीन के हर एक बंदा जो मुझे मैसेज करता है, जिनसे अभी भी मैंने फ्री होने के बाद कई लोगों से कॉल पे बात करी है, तो मैं आपके बिल्कुल करीब हूँ, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, है ना। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं। पहली बात कि अभी कुछ ज़्यादा ही बेचैनी बच्चों के अंदर हो गई है सी जी एल नाइनटीन की। बेचैनी तो शुरू से ही है, लोगों के मैसेज रोज़ शुरू स्टार्टिंग से ही आ रहे हैं, जब से मार्क्स आपका नहीं डिक्लेयर किया गया, रिज़ल्ट आया है। तो जब से सी जी एल अट्ठारह का जो ये रिज़ल्ट आया आपका एक अप्रैल को, तो कुछ ज़्यादा ही दिक्कतें आई हैं, हलचल बढ़ा हुआ है। सबसे पहला जो उठाया बात वो यही उठाया कि सी जी एल अट्ठारह का जो रिज़ल्ट आया, क्या इससे सी जी एल उन्नीस पर फ़र्क पड़ेगा। और पहली बात कि जैसे रिज़ल्ट आया, लोगों की जॉब लग गई, देखा लोगों ने, तो थोड़ा एक बनता है आदमी के माइंड पे भी कि यार इनका हो गया प्रोसेस अठारह का, हम उन्नीस दिए, हमारा कुछ पता ही नहीं है, एटलीस्ट डेट तो दे ही सकते हैं, है ना। तो लोग को ये कम से कम है यार कि पता ही नहीं चल रहा है कि कब से एग्ज़ाम होना आगे, कब इसका डेट आना है, और पढ़ाई पर फोकस नहीं हो पा रहा है। और बहुत सारे लोग हैं जो यार अब आगे फोकस नहीं बना पा रहे हैं, बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हैं लोग, लोगों से बात करने पर मालूम चलता है, और मैं पहले से टच में हूँ तो मैं इस चीज़ को बिल्कुल अच्छे से महसूस कर रहा हूँ। कुछ के मैसेज आ रहे थे कि आप अपडेटेड कट ऑफ को बताइए कि अगर कट ऑफ पे असर पड़ने वाला है, जिन लोगों की नौकरी लग गई, तो आप उसके बारे में भी कुछ चीज़ें बताइए। चलिए सब कुछ मैं बता रहा हूँ, आराम से पूरा देखिएगा। सबसे पहला चीज़ आपसे जो मेरे को आपसे वो है, वो है सब्सक्राइब को लेकर के। आप वीडियोस देखते रहते हो, आप डिमांड करते रहते हो कमेंट में, चाहे जो भी। सबसे पहली बात कि मैं सभी के, चाहे मुझे कितना भी टाइम लग जाए, सभी के कमेंट के रिप्लाई करता हूँ। अगर कोई ऐसा बंदा कहता है कि नहीं आप रिप्लाई नहीं करते, तो बिल्कुल मैं इस बात को डिसअग्री करता हूँ। आप मेरे यूट्यूब कॉमेंट के सारे कॉमेंट चेक करिए, टेलीग्राम पर जाएँ, मेरे को कभी भी लग जाए मैं ज़रूर रिप्लाई करता हूँ। तो आप कम से कम सब्सक्राइब कर लीजिए, थोड़ा उससे मुझे एनर्जी मिलती है। चलिए तो देखो, सबसे पहला जो आपके सबसे ज़्यादा पूछे जाने सवाल है वो है मार्क्स का डेट। लोग ये पूछ रहे हैं मुझे बार बार फ़ोन करके टेलीग्राम पर कि आप बता दीजिए कि क्या कुछ है उम्मीद, कब डेट है, हम बहुत परेशान हो गए, घर वालों को क्या बताएं, प्लान डिसाइड नहीं हो पा रहा है। देखिए सबसे पहला बात कि मुझे जो आ, ये है, चाहे सबको यही पता है कि एसएससी का जो ये मार्क्स आने का है अभी किसी को कंफर्म नहीं है, लेकिन जो कैलेंडर आता है एसएससी का कि कब आगे के एग्ज़ाम होने हैं, कब आगे के एग्ज़ाम के रिज़ल्ट आने हैं, वो उम्मीद लगाई जा रही है कि इस महीने के पंद्रह या बीस तारीख तक आप देख सकते हो, है ना।
बहुत टाइम से वो कैलेंडर अपडेट नहीं हुआ है और आपने आज एक मैसेज देखा होगा डीओपीटी को दिया गया था पीएमओ की तरफ से, जिसमें कई सारे इरेगुलरिटीज़ जो स्टूडेंट फे, फेस कर रहे हैं पीएमओ पर उन्होंने ग्रीवेंसेस डाला था। हम लोगों ने बीच में जब ट्विटर कैंपेन था तो बहुत सारे ग्रीवेंसेस लिखी थी, उसी का उसी का रेफरेंस लेकर के लिखा गया लेटर पीएमओ की तरफ से। तो ये उम्मीद लगाई जा रही है कि एटलीस्ट ये डेट जो है वो एसएससी ज़रूर बता देगी। अच्छा, कब तक की उम्मीद लगा सकते हैं अगर हम एक रफ आइडिया ले तो? मैंने पहले भी कहा है कि सी एच एस एल और सी जी एल 2019 दोनों की डिस्क्रिप्टिव कॉपी जहाँ तक मुझे है कि एक साथ ही चेक कर रहे होंगे, क्योंकि दोनों का एग्ज़ाम आस ही पास हुआ है, तो ये तीन से चार महीने आप लगा सकते हो। तो हम जून तक का उम्मीद कर सकते हैं कि मार्क्स आने की उम्मीद है, जिसमें टीयर टू और टीयर थ्री का मार्क्स एक साथ देंगे, है ना। और मैं आपको एक बात बता दूं कि जैसे आपका मार्क्स आएगा कि कितने आपके नॉर्मलाइज मार्क्स है, उसी दिन उसी दिन आपको मालूम चल जाएगा कि आपका सिलेक्शन होना है या नहीं होना है। इतना क्लियर है। अगर आप टीयर थ्री का स्कोर आपको मार्क्स अगर वो डिक्लेयर कर देते हैं तो वहीं तक का सारा खेल होता है, फिर आप अपना डिसीजन ले सकते हो उस हिसाब से। चलिए, अब सी जी एल अट्ठारह का जो रिजल्ट है उसका क्या असर पड़ने वाला है, मैं उस पर आपसे बात करता हूँ। देखिए, सी जी एल अट्ठारह एक ऐसा प्रोसेस था जिससे मैं स्टूडेंट से बिल्कुल बहुत क्लोजली अटैच रहा था। रीज़न ये था कि मैं जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पूरा कवर किया था, जिसमें मैं पोस्ट प्रेफरेंस बता रहा था, तो लोगों के मैसेज आने चालू हो गए टेलीग्राम पर। फिर मैंने एक पेड सर्विस शुरू करी थोड़े से पैसे पर, क्योंकि मैं लोगों से बात नहीं कर पा रहा था, बहुत सारे कॉल, बहुत सारे मैसेज, तो पर्सनली बातें शुरू हुई, है ना। और उससे जो चीज़ें निकल के सामने आई, बहुत कुछ चीज़ें आप मेरे खुद होश उड़ाने वाले सब वो थे, वो थे उनके, ठीक है ना, एक्सपीरियंस था आपका। तो मैं उसी बेसिस पर ये बता रहा हूँ। और ये मैंने कट ऑफ को लेकर के भी लोगों को बोला था कि कट ऑफ चेंजेस होने वाले। मैंने T S C B D T के कई वीडियो बनाए, लोग मुझे बार बार कमेंट में कहते थे कि तुम यार ये क्यों करते हो बार बार, T S C B D T तो बहुत हाई चला जाएगा, अब रिजल्ट आया तो सबको समझ में आ गया। मैंने लोगों को कहा था कि सी जी डी ऑडिटर ये जो है कट ऑफ गिरेगी, कम गिरेगी, क्योंकि ये टी ए शिफ्ट हो रहा है। कोई नहीं सुन रहा था, लोगों के नेगेटिव कुछ लोग थे जिन्होंने भरोसा किया था, बहुत सारे लोग हैं जो ये नहीं मानते थे। अब जब टीए का कट ऑफ ऊपर गया है, चाहे जो बहुत सारी चीज़ें रही हैं, मैं ये सिर्फ नहीं कह रहा हूँ, तो मैं ये पर्सनल लोगों से बात करके आपका क्या रेफरेंस मैं दे सकता हूँ, मैं वो बता रहा हूँ आपको कि सी जी एल उन्नीस के जो लोग हैं जिनका सिलेक्शन केवल सी जी एल उन्नीस में हुआ है, और सी जी एल अट्ठारह की वो लोग जो सी जी एल नाइनटीन में भी सिलेक्टेड है। आज आपने एक वो स्क्रीनशॉट देखा होगा जिसमें पाँच हज़ार कुछ बच्चे 2018 के रिजल्ट में सिलेक्टेड लोग सी जी एल उन्नीस में है। मैं उस पर भी ज़रूर बात करना चाहूँगा, वो मुद्दा ज़रूर है, क्योंकि वो चीज़ बहुत ज़्यादा आपके दिमाग में नेगेटिविटी पैदा करेगी, है ना। तो मैं बताऊँ सबसे पहली चीज़ कि जिन जिन लोगों को अपनी मनपसंद की लोकेशन मिल जाएगी, क्योंकि एसएससी की जब तक जॉब नहीं लग जाती है हर समय आपको डर सताया रहता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अभी डिस्क्रिप्टिव का आपको डर सता, सता रहा है, ठीक है, आपके नंबर बहुत अच्छे हैं लेकिन आपको डर है कि तीस नंबर भी देंगे कि नहीं देंगे। सेम कहानी जिसकी 600 प्लस भी रहते हैं वो भी डरा रहता है कि कहीं कुछ ऐसा उल्टा पुल्टा ना हो जाए, राइट। तो जिनकी जॉब लग गई, जैसे मान लो किसी को दिल्ली चाहिए था, किसी को अपना हो, सबको अब मालूम चल जाएगा कि यार देखो जिनके सी एस एस है, जिनके एक्साइज में अच्छे रैंक है, उनको दिल्ली मिल जाएगा, तो सबको ऑलमोस्ट पता ही है, राइट। तो ये लोग जिनको अपना डिज़ायर पोस्ट मिल गया, जिनकी जॉब लग गई, कुछ लोग की ज्वाइनिंग आ जाएगी तीन महीने के अंदर, तब तक आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन शुरू भी नहीं होगा। ये लोग सीधा स्किप करने वाले हैं, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन छोड़ने वाले हैं। कारण सुन लो, ध्यान से बता रहा हूँ कारण इसका पीछे क्यों है, क्योंकि मैंने ये पूछा था लोगों से कि आपके सीजीएल, जब मैं पूछता था आपसे कि आपके अट्ठारह में भी स्कोर है कि उन्नीस में भी, वो लोग कहते थे कि मेरा अट्ठारह में भी है, उन्नीस में भी है, उन्नीस में मेरे ये स्कोर है, अट्ठारह में ये है, लेकिन अगर मुझे अट्ठारह से कोई प्रोसेस, कोई पोस्ट मिल जाती है, मैं तुरंत इससे स्किप कर लूँगा। रीज़न है कि अब मेरा मन है स्टेट का देने का, स्टेट पीसीएस या फिर यूपीएससी, क्योंकि ये इतना टॉर्चर वाला प्रोसेस है, ऐसा खतरनाक प्रोसेस है कि कोई इसमें कुछ भरोसा नहीं है समय का। इससे बेटर है हम क्यों ना अपना यूपीएससी दें। इतना समय में तो कम से कम यूपीएससी में एक साल में पता तो होता है कि आपका होगा कि नहीं होगा, राइट। और ये मूड एक बंदे का नहीं, मैक्सिमम लोगों से मैंने बात करी है, ये बता रहा हूँ। दूसरा दिक्कत होता है एसएससी की जॉब में ट्रांसफ़र का। मैक्सिमम जॉब में जो लोग कर रहे हैं वो ट्रांसफ़र को लेके फंसे हुए हैं। तो जो लोग अब 18 से अपना डिज़ायर पोस्ट ले लेंगे, लोकेशन पा जाएंगे, वो अब दूसरी जॉब या तो यूपीएससी या स्टेट पीसीएस की तरफ मूव कर रहे हैं। बहुत सारे लोगों का अब ये मूड बन चुका है, ये ट्रेंड बता रहा हूँ मैं अभी लेटेस्ट का, राइट। इस वजह से लोग सीधा स्किप करने वाले हैं। और आपके दिमाग में जो रहता है कि लोग पोस्ट ख़राब करते हैं, कुछ होते हैं बच्चे, लेकिन मैं ये पर्सनल बता सकता हूँ आपको लोगों से बात करने के बाद कि रियली लोग ना सीट ख़राब नहीं करना चाहते। मैं आपको सब बताता हूँ, ध्यान सुनिएगा। तो ये बेस्ट है आपके लिए कि जिनको डिज़ायर पोस्ट मिल गई वो इस टॉर्चर वाले प्रोसेस से कटेंगे, स्किप बहुत लोग करेंगे, सी एस एस वाले, एक्साइज दिल्ली वाले, एम ई ए वाले, I T I जिनको होम स्टेट मिल जाएगा, ठीक है, वो भी लोग जो बहुत साल से तैयारी कर रहे हैं वो भी लोग, तो ये चीज़ें आपके लिए हैं। अब हम बात करते हैं जो वायरल स्क्रीनशॉट था, जो ये बात हो रही थी कि पाँच हज़ार चार सौ पचहत्तर लोग ऐसे हैं जिनकी सी जी एल अठारह में नौकरी लग गई है और वो लोग मेंस में क्वालिफाई है सी जी एल नाइनटीन का, उन्नीस का। तो इन लोग अगर नहीं किए होते मेंस का तो कम से कम ये नए बच्चों को मौका मिला होता, या फिर ये लोग जॉब लेंगे दोबारा तो ये सीट खराब होगी। बिल्कुल आपका कहना सही है, लेकिन अगर आप इनको अपनी जगह पर रख के देखो, मैं एक केस बता रहा हूँ, ध्यान समझना आप, तो आपको चीज़ समझ में आएगी। देखो सी जी एल अठारह का जो रिजल्ट आया ना, उसमें चालीस बच्चे ऐसे हैं जिनका रिजल्ट नहीं दिया गया है, जिनको फेल कर दिया गया है। कारण पता है आपको क्या है कि उनकी जो डिस्क्रिप्टिव थी कुछ उसमें दिक्कत थी। आप कहोगे यार ये तो चीज़ पहले से उनको पता होगा, जानने वाले जान के आपको हैरान यही होगा कि उनका सब कुछ ओके था, टीयर थ्री का भी रिजल्ट आ चुका था, डिस्क्रिप्टिव में नंबर ठीक ठाक थे, उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी हो गया था, और जब फाइनल रिजल्ट आया तब उनको मालूम चला कि उनका रिजेक्टेड लिस्ट में नाम है, चालीस लोगों का रोल नंबर आया। बात समझ में आपको? अब आप अपने आप को इस जगह पर रख के देखिए कि जब आप सी जी एल अट्ठारह आपके सामने सी जी एल उन्नीस है, आपको अता पता नहीं है कि सी जी एल अट्ठारह में क्या होने वाला है, क्या कैसे होने वाला है, तो क्या आप सी जी एल उन्नीस छोड़ देते?
ये रीज़न रहा है बच्चे। तो इसमें गलती एस्पिरेंट पाँच हज़ार चार सौ पचहत्तर लोगों का नहीं है, गलती एसएससी की है। दूसरी चीज़ वैकेंसी कट, वैकेंसी कट आया बात समझ में आपको? एक सौ, वन सिक्स सिक्स वैकेंसी काट दी गई SSC CGL के अठारह की, और मान लीजिए वैकेंसी कट ज़्यादा कट कर दिया गया था, मान लीजिए सीजीडीए की हटा दी गई रहती, मैं एक एग्जांपल ले रहा हूँ क्योंकि सब डरे हुए थे। तो आदमी अपने आप को सेव करने के लिए ना सी एच एस एल ये सब भरा होता है, राइट। अब सी एच एस एल अठारह की सीटें वेस्ट हो रही तो वो गलती सी जी एल अठारह की नहीं है। आपको पता है कि सी जी एल अठारह के लोग सी एच एस एल अठारह ज्वाइन नहीं करेंगे, लेकिन आदमी सिक्योर करने के लिए और नहीं पता, मान लीजिए चालीस लोग जो थे ये जिनके नंबर अच्छे हैं, जिनका सब कुछ क्लियर था, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में भी उनके क्लियर सी लिख के आया है, क्लियर लिख के आया है, और जब रिजल्ट आया तब मालूम चला कि उनको ये रीज़न की वजह से वो कर दिया गया। सोचिए क्या बीता होगा उन पर। तो ये इस वजह से आदमी को जब तक हाथ में जॉब नहीं आ जाता, आदमी हर एक ऑप्शन ट्राई करता रहता है। जब आप उनके एंगल से सोचोगे ना, बात करोगे, तब आपको समझ में बातें आएंगी। तो ये रहा है गलती एसएससी की है, और मैं कह रहा हूँ कि लोग सीट नहीं वेस्ट करेंगे, आप दिमाग से हटा दीजिए, हम कैंपेन करेंगे, बातें करेंगे सीजीएल नाइनटीन का मैं पूरा है। और मेरी बात मानिए आप, नहीं कोई नहीं करना चाहते, सब जानते हैं प्रोसेस है ना, मैं बातें करता हूँ तो लोग जानते हैं। सवाल ये उठता है कि अभी हम क्या करें। सबसे पहला चीज़ जो ये रोज़ आप ये करते हो ना कि मेरे इतने नंबर है, आ जाएगा एक्साइज, ये आ जाएगा, वो आ जाएगा, मेरी बात मानिए कि मान लीजिए आपके नंबर कितने भी अच्छे, मान लीजिए आपके 600 प्लस है और मैं कह दूं कि हाँ आपको एम ई ए मिल रहा है, आपको आई टी आई मिल रहा है, क्या आपका मन संतुष्ट होगा? एक बार आप अपने आप से पूछिए, नहीं संतुष्ट होगा। आपको डर लगा रहेगा कि यार कहीं यार ये ना हो जाए, कहीं मैं डिस्क्रिप्टिव वाला जो पेपर था कहीं उसमें मेरे को जीरो नंबर ना दे दे, ये डर लगा रहेगा तो कुछ उसका आउटपुट नहीं आना है। मेरी बात मानिए आप, जब तक आपका मार्क्स नहीं आ जाता है डिस्क्रिप्टिव, जिस दिन मार्क्स आ जाएगा शाम को ही आपको कंफर्म है कि आपको पोस्ट मिलनी है, छियालीस सौ, अट्ठाईस सौ, चौबीस सौ नहीं मिलने, चौबीस सौ वालों का थोड़ा डर रहता है, अट्ठाईस सौ, चौबीस सौ आपको कन्फर्म हो जाएगा, बात मानिए आप। तो जो रोज़ ही आप ये मेरे इतने नंबर है, टीयर वन टीयर टू कितना नॉर्मलाइजेशन होगा, सत्तर बढ़ेगा, साठ बढ़ेगा, पचास बढ़ेगा, ये मैं कह दूँ कि अस्सी बढ़ेगा, क्या आप ये मान लोगे? आपका मन मान जाएगा? नहीं मानेगा, डर फिर वही बना रहेगा, फिर अपने आप को परेशान करोगे आप। तो मेरा रिक्वेस्ट आपसे ये कि अगर आप तैयारी कर सकते हो ट्वेंटी ट्वेंटी का आपका दिमाग कह रहा है, आप सब छोड़ छाड़ के लग जाइए। कुछ पता नहीं सीजीएल नाइनटीन लेट होगा क्या होगा, एसएससी में कुछ हम लोगों ने अट्ठारह से पहले सत्रह में झेला है, आप अंदाजा नहीं लगा सकते किस मेंटल दौर से गुजरे अगर आप उन्नीस पहली बार दे रहे होगे तो। तो ये है ही दौर खतरनाक, कोई ऑप्शन नहीं है आपके पास, कोई रास्ता नहीं बचा है, ये ध्यान रखिएगा। नहीं हो पा रहा है तो कोई जॉब है तो आप जॉब के साथ कर लीजिए, वो बेटर रहेगा आपको, अपने आप को प्रेशर से कम करने का तरीका ये है ना। और भी कोई टेंशन है आप लिखिए मुझे टेलीग्राम पर, मैं बातें करता हूँ, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है। ये कट ऑफ है, आप देख लीजिएगा, इसमें टीयर थ्री लगा करके टीयर थ्री का मैंने एवरेज पचास लेके बात किया है। फिर मैं वही कह रहा हूँ, अब इसको लेकर के आप मुझे बहस करने लग जाओगे तो कमेंट में, फिर मैं रिप्लाई करता, फिर कमेंट वही किया करिए जिसका मैं सेंसिबल तरीके से जवाब दे पाऊँ। कुछ इशू रहा तो बात करें, अब ठीक है मैंने बोल दिया कट ऑफ पाँच नंबर, तो देखो यार इसके पीछे जो वजह है, जो कट ऑफ मैंने बताई पहले आपको साढ़े छः सौ या छः सौ पचपन के आसपास बताई गई होगी। यार देखो यार कट ऑफ गिरेगी, मान के चलो आप पाँच से दस नंबर का डिफरेंस देखने को मिलेगा सीजीएल अट्ठारह की वजह से। आपको छियालीस सौ में देखने को ज़्यादा ना मिले, क्योंकि हो सकता है कि जिनके अट्ठाईस सौ जीपी की पोस्ट मिली है वो 4600 के लिए ट्राई करेंगे। यानी अगर मैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा रहा हूँ सीजीएल 19 का और मैं 2400 ग्रेड पे पाया हूँ तो मैं सिर्फ 4600 भर के आऊँगा, चौबीस सौ अट्ठाईस सौ नहीं भरूंगा। अगर मुझे मिला तो ठीक है, नहीं मिला तो कोई बात नहीं है, है ना। तो ये टीयर थ्री का 50 नंबर लेकर के एक सारी कैटेगरी का आप एक बार पढ़ लीजिएगा अपने हिसाब से, मेरे हिसाब से यही रहेगा। छियालीस सौ का थोड़ा सा पाँच नंबर तक का अंतर देखने को मिल सकता है, क्योंकि कई सारे लोग जो ऑलरेडी चार हज़ार छः सौ पाएंगे वो नहीं जाएंगे, आप मान के चलिए। ये 2400 में जो गैप रहेगा, आप अच्छा दो हज़ार अठारह वाले से गैप मेंटेन करोगे तो ऑलमोस्ट वही गैप देखने को मिलेगा, 35 नंबर का गैप आपको देखने को मिलेगा। तो मेरे हिसाब से देखो सीटें थोड़ी कम है सीजीएल अट्ठारह में, अट्ठारह के कंपेयर में, दो हज़ार आठ सौ, दो हज़ार चार सौ ग्रेड पे की, लोअर ग्रेड पे की आप 30 नंबर का गैप देख सकते हो। बहुत सारे मैंने पैरामीटर लिए हैं, अभी डिस्कस करूंगा तो बहुत लंबा हो जाएगा। आप कट ऑफ पूछ रहे थे देख लीजिए, बाकी जो मैंने कहानी बताई वो ध्यान से मैं कह दूं 610 नंबर पे आपको मिल जाएगा 2400, आपका मन फिर नहीं मानेगा, फिर आप रिसर्च करोगे कि यार ये है वो है फलाना ढिमका। तो इसलिए कह रहा हूँ कि आप ठीक है जो है मान के चलिए, इसी के आसपास रहोगे मिल जाएगा। नॉर्मलाइज मार्क्स नहीं आता है हम नहीं कह सकते, आप टाइम को सही यूटिलाइज करिए। डबल ए को लेके बड़ा हल्ला मचाए हैं और जीएसओ को लेके बड़ा हल्ला मचाए हैं। देखो मैं डबल ए का साफ साफ कह देता हूँ आपसे कि डबल ए का कट ऑफ इस बार का बिल्कुल सरप्राइजिंग वाला होगा, इसलिए कट ऑफ आदमी देता नहीं है, क्योंकि कट ऑफ देने का नहीं है। कट ऑफ देने के बाद आप ऐसी गंदगी मचा देते हो ना कि क्या बताऊँ मैं आपको, और इतना समय नहीं होता, पता वो मेरे इंस्टीट्यूट पे क्लासेस होती हैं और फिर ये रहते हैं ऑफलाइन में, तो फिर इतना टाइम नहीं। आप कोशिश क्या करिए कि सेंसिबल कमेंट करिए, सेंसिबल बातें करिए, ठीक है। देखिए डबल ए का मैं बता दूं आपको कि जो ये पोस्ट है इसमें जिसका भी जॉब लगना है वो आप मान के चलिए कि अगर आप यू आर हो, ओ बी सी हो, एस और एस सी हो, 517 से ऊपर आपका मार्क्स है तो भी हो, तो ही लगना है। रीजन आप साफ साफ जान रहे होंगे कि एस सी के ही 226 से ज़्यादा बच्चे हैं, ओ बी सी के ही इतने बच्चे हैं, और आपको पता है कि ये जो बच्चे हैं ना इनको कोई और पोस्ट नहीं मिल सकता, क्योंकि इनके मार्क्स डबल ए का पेपर हटा करके इतने नहीं हैं कि वो कोई और पोस्ट ले सकते हैं, राइट। हो सकता है कि एस सी और एस टी के मिल जाए, लेकिन बाकी ओ बी सी और यू आर के नहीं मिल रहे हैं, राइट। तो आप मान के चलिए कि जो आपकी रैंक होगी, मैं फिर बता रहा हूँ, आपकी जो रैंक होगी जो टीयर थ्री के बाद आपको मिल पाएगी मार्क्स आने के बाद, अगर आपकी मान लीजिए यू आर हो आप और मान लीजिए पाँच सौ छः सौ आपकी छः सौ कैंडिडेट अवेलेबल है, अगर आपकी यू आर में तीन सौ के आसपास मान के चलिए रैंक आती है, क्योंकि दो सौ सीटें हैं आपकी, आपके चांसेस बहुत अच्छे रहेंगे, राइट। हो सकता है कि ये जो सौ लोग हैं या ऑलरेडी किसी और दूसरी पोस्ट को लेके बैठे हुए हो, है ना, इतने तक का आपको चांस मिल सकता है, सौ सौ कैंडिडेट एक्स्ट्रा मान सकते हो आप रैंक के हिसाब से। अब ये 300 रैंक कितने पर आ सकती है, 570 पे आ सकती है, सॉरी 517 नंबर है, 560 पर आ सकती है, 570 पर आ सकती है, ये नहीं कह सकते। जीएसओ और स्टैटिस्टिकल इन्वेस्टिगेटर, स्टैटिस्टिकल इन्वेस्टिगेटर की सीट बचेगी, इसको दिमाग में रख लीजिए आप, सीटें नहीं भर पाएंगी क्योंकि इन्होंने जो रखा है क्राइटेरिया शायद ही दूसरे ग्रह से, ग्रह से लेके आना पड़ेगा लोग, ठीक है ना, और कट ऑफ भी क्लियर किए हुए लोग। जीएसओ का बता दूं मैं आपको, सेम सीन है जो डबल ए का बताया है, जितनी सीटें हैं, अगर आप उस आ, क्या नाम है उस पोस्ट के 50 कैंडिडेट तक भी आप कम हो, 50 कैंडिडेट बता रहा हूँ, उसमें मैंने 100 बताया था, इसमें 50 मान के चलिए आप, तो आपके चांसेस बहुत ज़्यादा हैं आपके, क्योंकि इसमें से बाकी लोग बचेंगे जो वो डबल वो जेएसओ के बाद कोई दूसरी पोस्ट नहीं लेने लायक रहेंगे, क्योंकि उनके मार्क्स बहुत कम रहेंगे कि 2800 2400 वो ले पाए। अब अपने मार्क्स लिख देना डबल ए के वहाँ पर, मैं बता दूंगा आपको, ठीक है। अभी मैं मैं आपको यही दे दूँ, कट ऑफ दे दूँ तो आप बवाला मचा दोगे। कोई दिक्कत है टेलीग्राम पर लिखिए, यूट्यूब कमेंट पर लिखिए, अपने दिमाग को शांत रखिए, परेशान मत होइए। थोड़ा लंबा प्रोसेस है लेकिन सब कुछ ठीक हो।